Hello guys, welcome to Attitude Academy. I am Shiraz. आज हम बात करेंगे लेसन नंबर टेन। तो लेसन नंबर टेन है हमारा रीडिंग करने के लिए, यानी कि पढ़ने के लिए कि हम क्या क्या हमें नोटिफिकेशन का याद रखना चाहिए, क्या क्या चीज़ हमारे लिए काम की है, वो सारी चीज़ें हमें याद करनी चाहिए या पढ़नी चाहिए या देखनी चाहिए एक Website के लिए। तो सबसे पहले हम आता है Website के लिए आईपी एड्रेस। तो आईपी एड्रेस जो हम अपना देखते हैं वो कहाँ पे होता है, टॉप में होता है आईपी एड्रेस हमारा, और उसका उसमें डलता है आपका यूआरएल, यानी कि आपका यूआरएल की फुल फॉर्म होती है Uniform Resource Locator. ऐसे ही आपका आईपी एड्रेस है, जैसे कंपाउंड ऑफ वर्ड है, जैसे कि आपने कोई भी अपना, जैसे कि आपने अपना कोई भी Website का डोमेन नेम ले रखा है W W dot training miner dot com या फिर अमेजन डॉट इन है, फ्लिपकार्ट है, तो ऐसे ही आपके ये सब आईपी एड्रेस के अंदर डलते हैं आपके डोमेन नेम। ऐसे ही जो भी हम अपना नेट चला रहे हैं प्रोटोकॉल, उसका एक आईपी एड्रेस डिफाइन होता है कि उसका आईपी एड्रेस क्या है, ठीक है। तो इस तरह से आप डिफाइन करते हैं वन बाय वन सारी चीज़ें। तो ये सब सर्वर से कनेक्ट होता है आपका यूआरएल, यानी कि ऑनलाइन चलता है सब कुछ। तो इस तरह से आप सारे यूआरएल की जो फुल फॉर्म है यहाँ पे लिखा हुआ है सब कुछ आपके सामने, आईपी एड्रेस, ए डॉक्यूमेंट्स और other data and on web page, यानी वेब पेज पे अपना डाटा वगैरह जो भी हम डालते हैं वो आपका यूआरएल में हम जो भी नाम टाइप करेंगे उसके आपसे वो खुल जाएगा। ऐसे ही आपका स्कीम होता है define the type of internet service, यानी कि इंटरनेट की एक सर्विस है, उसके आगे जैसे हम कोई भी Website सर्च करते हैं तो उसके आगे हमेशा बाय डिफ़ॉल्ट एचटीटीपी हो जाता है, यानी कि website hyper text transfer protocol हो जाती है इस तरह से। तो ऐसे ही आपका डब्ल्यू डब्ल्यू है, default of H T T P is W W, यानी कि इस तरह से हमें डोमेन नेम के आगे अपना डब्ल्यू डब्ल्यू मेंशन करना पड़ता है, यानी कि हम लगवा सकते हैं अपनी Website में। ऐसे ही define the internet domain name, कि डोमेन नेम आपको कैसा होता है, कोई भी डोमेन नेम होता है, जैसे Attitude Academy डॉट कॉम, या फिर आप अपना नाम से भी ले सकते हैं कि साहिल डिज़ाइनर या वेब डिज़ाइनर साहिल डॉट इन या डॉट कॉम, जो भी हमें लेना है वो आपका डोमेन नेम होता है। अब define the port number of host, यानी कि कितने नंबर तक ये होता है आईपी एड्रेस के साथ, 80 वर्ड, यानी कि आप इसको 80 वर्ड के अंदर अंदर लें या फिर यूनिक नेम लें कोई भी। ऐसे ही पाथ क्या होता है, पाथ आपका होता है सर्वर पे, यानी कि सर्वर से जो भी हम रूट डायरेक्टरी डिफाइन करते हैं तो वो रूट यानी सर्वर पे डिफाइन हो जाता है आपका, वो आपका पाथ है एड्रेस। ऐसे ही फाइल नेम जब हम डिफाइन करते हैं डॉक्यूमेंट को अपने कंप्यूटर में या कोई भी फाइल का नाम देते हैं तो आपकी वो फाइल नेम होता है इस तरह से। ऐसे ही यहाँ पे दिखला रखा है हाई एच टी पी की फुल फॉर्म क्या होती है, एच टी पी की फुल फॉर्म है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, ठीक है। तो ये कॉमन वेब पेज के लिए यूज होती है। या फिर हम लेते हैं एच टी टी पी एस, यानी कि secure hyper text transfer protocol, यानी कि Website जो है इसके अंदर सिक्योर हो जाती है। ऐसे ही एफ टी टी पी क्या होता है, फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल, यानी कि जब हम अपनी Website को ऑनलाइन अपलोड करते हैं या फिर डाउनलोड करते हैं तो ये एक सर्व वो है सॉफ्टवेयर। तो सॉफ्टवेयर में क्या होता है कि आप किसी भी Website में से अपनी ऑनलाइन कोई भी फाइल अपलोड कर सकते हैं या फिर उसमें से कोई भी फाइल अपनी डाउनलोड कर सकते हैं हैंड टू हैंड। ऐसे ही फाइल क्या होती है, जो कंप्यूटर में होती है वो आपकी फाइल होती है। तो ये आपका लेसन है सिर्फ रीडिंग करने के लिए, यानी पढ़ने के लिए। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। Good day.